आज मैं फिर से एक सस्ता जुगार लेके आई हूँ यह फैंसी रिंग हम घर पर कैसे बना सकते हैं चलिए देख लेते हैं इसको बनाने के लिए हमें कोई भी पुराने कड़े ले लेने हैं अगर कड़े नहीं हैं तो हम पुरानी चूडियां का इस्तमाल कर सकते हैं से हम आज का क्राफ्ट चुरू करेंगी सबसे पहले तो यहां पर अपने कड़े के ओपर थोड़ा सा ग्लू लगा लीजिए हाट ग्लू लगा लीजिए यह फैवी बॉंड आता है उसका इस्तमाल कर लीजिए फिर हमें यहां जो गोटा पट्टी आती हैं दस उर्पे का र सोडने से हमारा क्राफ्ट भी खराब हो जाता है सुंदर्ता उसकी चली जाती है और जो इसके पर मोती वेरा लगाएंगे वह भी लटके लटके से रहते हैं तो काम में फिनिशिंग नजर नहीं आती फिर सिरे को फिर से ग्लू लगा कर हम चिपका देंगे हमने मैचिंग की सुई धागा ले लिया है और यहां पर मैंने मोतियों का इस्तमाल कर रही हूं चोटे मोती हैं तो एक बार में तीन बहुत रहते हैं अगर इससे भी छोटे मोती का आप यूज कर रहे हैं तो एक बार में आपको चार भी ले सकते हैं तो इस तरह से मोती मैंने पिरो दी हैं और मोति तो इसने मोती होतले मादें बाद पीछे की और धागा लाते वे पहले वहिसे में ओंसे की मिद्द के और भीन, और मोति अलंसे कारा हैं। इससे हमारे काम में कच्छी finishing रहती है देखे इस तरह से आपे हम back stitch के साथ चिपकाएंगे back stitch करेंगे याँ पर इस तरह से हमें नाप लिया और अपने सुई को पीछे के और लाते वे खीच लेंगे और फिर पहले वाले मोती में से वापिस निकालते वे सुई धागे को आगे के और ले आएंगे ऐसा करने से हमारे क्राफ्ट में finishing रहती है और यह माला ऐसे दिखती है कि एक ही साथ चल रही है अगर हम आगे की और इसको स्टिच करके फिर चार मोती लेंगे और या तीन मोती लेंगे फिर आगे के और स्टिच करेंगे तो आप देखेंगे बिल्कुल भी मीशिंग नहीं आएगी और यहां बीच-बीच में से खुला-खुला सा नजर आएगा बिक्रा-बिक्रा सा नजर आएगा जो देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा पूरे रिंग के ओपर इसी तरह से मोतियों को लगा लेना है यहां पर देखें बैक स्टेज का इस्तमाल करें और फिर अपने फर्स्ट वाले मोति के अंदर वापिस सुजधागा दालते वे इसे कम्प्लीट करें यह बात में अबर बता रही हूं सरफ इसलिए कि आप जब भ होती कैसे बनाएं और कई तरीकों से हम अपने क्राफ को बना सकते हैं बैल कैसे बनाएं सस्ते जुगाड जो है मैंने कई वीडियो में दिखा रखें और आप उपर भी देख रहे हैं हर वीडियो का जो मैंने थम नेल है वीडियो पर दे रखा हैं तो आप मेरे सस्ते जट के अंदर अच्छा सुन्दर क्राफ्ट कैसे तयार कर लें तो बस इसी तरह से मैं इसको कंप्लीट कर लूँगी और अगर आप अपने इस क्राफ्ट को बनाना चाहते हैं तो आप जो छोटे पैकेट आते हैं ददद सुर्पे के उससे हमारे क्राफ्ट के जो पैसे बढ़ जाते हैं हमें महंगा पड़ सा है आप चाहें तो पूरा पैकेट ले लें जिसमें आपको बहुत बचत रहेगी एक पैकेट के पैसों में आपको दो तीन वराइटी मिल सकती हैं जैसे एक मोटा मोती ले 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 एक वाइट मोती ले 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 से तीन पैकेट अपने ले लिए तो अपने फ्रेंड के साथ आप शेयर कर सकते हैं तो ऐसे भी आपके बजट में भी आ जाएगा और आपको स सारे मोतियों में से ही निकालते वे एंड तक लेके जाने इससे क्या होगा कि अगर हमारा कोई मोती टेड़ा मेड़ा लग भी गया है तो एक सिंगल धागे से उस जब वो पूरे में एक जैसा पिरोया जाएगा तो उसमें एक फिनिशिंग रहीगी जिस तरह से मैं पिरो रही और लास्ट में जाके उसे गोटे के साथ ही स्टिच कर देने हैं यहाँ पर यह फिनिश हो गया है यह हमारे घर का रिंग और वो है हमारे बजार का रिंग तो बताए कौन सा अच्छा लगा मुझे उमीद है कि यह क्राफ्ट आपको बहुत पसंद आया होगा इस तरह के अगले क्राफ्ट